अब यह कहता है यह बोडी या मास M is thrown with velocity with angle 30 degree with horizontal अगर आप इतना सारा मैं आपको करवा दिया question और यह question आपको देखते ही हो जाएगा जैसे इसको देखो गए वैसे इसको कर सकते हो अगर एक projectile motion है जिसको मैंने 30 degree पर horizontal से project किया चलो horizontal से यह velocity से 30 degree पर project किया फिर horizontal से उसी body को 60 degree पर project किया आपको पता इसका रेंज सेम होता है रेंज सेम होता है तो रेंज सेम होता है तो r1 और r2 का ratio कितना हो जाएगा 1 ratio 1 ठीक है 1 ratio 1 ठीक है आया था इसा question कई बारा आया 3-4 बारा है यह ठीक है कर access को झाल झाल क organizvy जो हम पुतिया को झाल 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 जाल झाल